Hello dear student, K L polytechnic के इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। स्टूडेंट, आज का जो वीडियो लेक्चर होगा e commerce and digital marketing subject में हम यूनिट फर्स्ट को पढ़ रहे हैं, जिसमें आज का जो टॉपिक होगा उस टॉपिक में हम कवर करेंगे E-Governance के बारे में कि E-Governance क्या होता है और E-Governance के पर्पज़ क्या है, उद्देश्य क्या है और E-Governance के द्वारा दी जाने वाली कौन-कौन सी सुविधाएँ हैं, इनके बारे में हम डिटेल से पढ़ेंगे। और साथ ही साथ हम पढ़ेंगे E-Governance के टाइप्स, E-Governance के टाइप्स के बारे में पढ़ेंगे और इसके क्या फ़ायदे और क्या नुकसान हैं, E-Governance के क्या एडवांटेज एंड क्या डिसएडवांटेज हैं, इनके बारे में, इन सब टॉपिक के बारे में हम कवर करेंगे। इन सब वीडियो, पूरे वीडियो लेक्चर में हम इन सब टॉपिक को कवर करेंगे, ठीक है। तो हम चलिए वन बाय वन हम टॉपिक को डिस्कस करते हैं, जिसमें हम E-Governance सबसे पहले जानेंगे कि E-Governance क्या होता है। तो चलिए स्लाइड को नेक्स्ट करते हैं। E-Governance, जिसको हम इलेक्ट्रॉनिक गवर्नेंस या ई शासक बोलते हैं, ठीक है। E-Governance क्या है, आइए देखते हैं। E-Governance का मतलब सभी कार्यों को ऑनलाइन सर्विस के माध्यम से जनता तक आसानी से पहुंचाना, या हम सीधे शब्दों में कह सकते हैं कि सरकारी सुविधाओं को सीधे आम जनता तक पहुंचाना ही E-Governance कहलाता है, ठीक है। इसमें क्या-क्या सुविधाएँ आती हैं, क्या-क्या सर्विसेज आती हैं, उसके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे। तो कह रहा है कि E-Governance का मतलब सभी सरकारी कार्यों को ऑनलाइन सर्विस के माध्यम से जनता तक आसानी से पहुंचाना, जिससे सरकारी कार्यालयों और जनता दोनों के पैस-, पैसे और समय की बचत हो सके। सीधी सी बात है कि अगर कोई भी गवर्नमेंट की स्कीम होगी या गवर्नमेंट की कोई भी योजना होगी, अगर वो डायरेक्ट, डायरेक्ट जनता तक पहुँच जा रही है तो उसमें होगा क्या कि आम जनता को किसी भी सरकारी दफ्तर या किसी भी कार्यालय पे जाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, जिससे उसके टाइम की, एनर्जी और मनी की तीनों की बचत होगी, ठीक है। और बार आप वही चीज़ लिखा गया है कि आप बार-बार आपको विभिन्न दफ्तरों के चक्कर ना लगाना पड़े। सीधे शब्दों में कहें तो E-Governance के तहत सभी का सरकारी कामकाजों को ऑनलाइन कर दिया गया है, जिससे जनता घर बैठे विभिन्न कार्यों को ऑनलाइन ही अप्लाई कर सकें, ठीक है। उसमें सरकार की आम नागरिकों के लिए उपलब्ध सुविधाओं को इंटरनेट के माध्यम से उपलब्ध कराना E-Governance या ई शासन कहलाता है। इसके अंतर्गत शासकीय सेवाएँ और सूचनाएँ ऑनलाइन उपलब्ध होती हैं। जितनी भी गवर्नमेंट से, से रिलेटेड स्कीम होती है, इंफॉर्मेशन होती है जो आम जनता के लिए होती है, वो E-Governance के माध्यम से प्रोवाइड की जाती है।
भारत सरकार ने इलेक्ट्रॉनिक विभाग की स्थापना 1970 में की और 1977 में नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर की स्थापना ई शासन की दिशा में पहला कदम था। ठीक है, आगे चलते हैं, जिसमें आज आजकल अगर हम बात करें भारत सरकार और लगभग सभी प्रमुख हिंदी भाषी राज्यों राज्यों की सरकारें आम जनता के लिए अपनी सुविधाएँ इंटरनेट के माध्यम से उपलब्ध करा रही हैं। तमाम तरह की जो सुविधाएँ होती है गवर्नमेंट जो जनता को प्रोवाइड करती है, इसमें विद्यालय में आपका कोई भी आपको एडमिशन लेना हो या दाखिला लेना हो, बिल भरना हो, आय जाति प्रमाण पत्र बनवाना हो, सभी मूलभूत सुविधाएँ हिंदी में उपलब्ध हैं। इस दिशा में अभी शुरुआत ही हुई है तथा माना जा रहा है कि आने वाले समय में सभी मूलभूत सरकारी सुविधाएँ कंप्यूटर तथा मोबाइल के माध्यम से मिलने लगेंगी, जिससे समय, धन तथा श्रम की बचत होगी तथा देश के विकास में योगदान मिलेगा। ठीक है, तो ये हम डिस्कस कर रहे थे E-Governance के बारे में। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हम E-Governance के अंतर्गत आती हैं। ठीक है, तो E-Governance की सुविधा आम जनता तक कैसे मिलती है या हम कैसे जुड़ सकते हैं सरकारी सुविधाओं से, तो उस उसके बारे में बता रहे हैं कि केंद्र सरकार और राज्य सरकार के विभिन्न सर, विभाग नागरिकों, व्यापारी व्यापारियों और सरकारी संगठनों को ही नहीं बल्कि समाज के हर वर्ग को सूचना और प्रौद्योगिकी की सहायता से विभिन्न सेवाएँ प्रदान कर रहे हैं। यानी कि हमारा जो सूचना और प्रौद्योगिकी या हम कह सकते हैं कंप्यूटर कंप्यूटर प्रौद्योगिकी इतना फास्ट हो गया है कि ये सारी चीज़ें पॉसिबल हैं। इसी क्रम में 2006 में शुरू की गई E-Governance योजना के तहत भारत भर में सहज सेवा केंद्र, यहाँ पे आप लोग इसको जानते होंगे कि सहज सेवा केंद्र स्थापित किए गए हैं। ये सहज सेवा केंद्र आम आदमी को सीधे तौर पर लाभान्वित कर सहज, सुलभ और उनके घर के द्वार तक सरकारी सेवाएँ उपलब्ध कराने का प्रयास कर रहे हैं। ठीक है, अलग-अलग कंपनियाँ हैं सहज की जो इस टाइम इंडिया में काम कर रही हैं। इसमें लगभग एक लाख से ज़्यादा सी एस सी वेबसाइट हैं और सहज कंपनियाँ हैं जो अलग-अलग ब्रांड, अलग-अलग कंपनियों कंपनियाँ हैं जो अपनी सेवाएँ दे रही हैं। ठीक है, इनके बारे में हम आगे आगे डिस्कस करेंगे कि आपके जो सी एस सी सेवाएँ हैं या सी एस सी वेबसाइट हैं जो आपके भारत भर में अलग-अलग कंपनियों के नाम से काम कर रहे हैं, तो कौन-कौन सी सुविधाएँ वो आम जनता तक देती हैं या कौन-कौन सी सुविधाओं का लाभ एक आम जनता या एक आम नागरिक उसको ले सकता है, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, देखिए सबसे पहले उसको जानने से पहले हम E-Governance के क्या-क्या उद्देश्य हैं या उसको देख सकते हैं क्या-क्या इसके पर्पज हैं E-Governance के। ठीक है, यह सर्विस किन उद्देश्यों को पूरा करने के लिए बनाई गई है, यहाँ पे हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहला पॉइंट है, यदि आप E-Governance का प्रयोग करेंगे तो आपको इंटरनेट का इस्तेमाल करके डिजिटल काम करने होंगे। सीधी सी बात है, अगर कोई, क्योंकि यहाँ पे जो भी सुविधाएँ हैं गवर्नमेंट की, जो भी स्कीम है, जो भी उसकी सुविधाएँ हैं, वो हमें डायरेक्टली मतलब एक तरीके से कह सकते हैं कि वो इंटरनेट के माध्यम से हमें प्रोवाइड हो रही है। जिसके लिए हम आप इंटरनेट का इस्तेमाल करके आप अपने कार्यों को कर सकते हैं। दूसरा पॉइंट है, इससे सरकारी कामों की गति में वृद्धि होगी। सरकारी कामों में बहुत समय लग जाता है और सरकार जनता की समस्या को हल करने में समय लगाती है। E-Governance के द्वारा इन समस्या को कम किया जा सकता है और इसका हल भी निकाला जा सकता है। ठीक है, अगर बात करें अगले पॉइंट की, जनता अगर किसी तरह के कार्य से नाखुश है तो वह ऑनलाइन अपनी समस्या के लिए फीडबैक भी दे सकती है। जैसे बहुत सारी सुविधाएँ हैं। अगर हम बात करें इसका सीधा सीधा एग्जाम्पल की, अगर आपको डायल हंड्रेड की बात करें या वन एक सौ आठ की बात करें, अगर आप सरकारी सेवाएँ अगर आपको प्रॉपर नहीं मिल रही है या आपके क्षेत्र में नहीं मिल रही है तो आप क्या कर सकते हैं, सरकार या कह सकते हैं मुख्यमंत्री हेल्पलाइन पे, या आप कह सकते हैं अलग अलग डिपार्टमेंट बने हैं, वहाँ पे आप इसका इसका एक तरीके से कंप्लेंट दर्ज करा सकते हैं, या सरकार को अपनी जो सरकार की जो सुविधाएँ हैं अगर आपको प्रॉपर नहीं मिल रही हैं तो उसका आप फीडबैक दे सकते हैं। ये होते हैं E-Governance के पर्पज़। ठीक है, अब हम जानेंगे कि E-Governance पोर्टल द्वारा दी जाने वाली ऑनलाइन सेवाएँ कौन-कौन सी है। ठीक है, देखिए E-Governance से तात्पर्य कि इंफॉर्मेशन और कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके, ठीक है, इंफॉर्मेशन और कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी अगर हम बात करें इसमें हम आपके डिजिटल डिवाइसें हैं और इंटरनेट इन्वॉल्व हैं, ठीक है, इस्तेमाल करके सरकारी कार्यों को सभी स्तरों में या देश के नागरिकों को अच्छी सर्विस प्रदान का प्रबंध करना है। इससे इंफॉर्मेशन की एक्सचेंज अलग-अलग एजेंसी और सरकार के बीच जल्द कन्वीनियंट, कन्वीनियंट तौर से पारदर्शिता के साथ हो। E-Governance पोर्टल, पोर्टल से हम ऐसे अनेक सुविधाएँ प्राप्त कर सकते हैं। इसके बारे में हम आपको आगे बताते हैं, जिसमें आगा, आगे है ई परिवहन सेवा, जो E-Governance के ही अंतर्गत आता है या E-Governance के द्वारा ये सारी चीज़ें हमें प्रोवाइड होती हैं। ठीक है, ई गव-, ई परिवहन सेवाओं में क्या होता है इसके बारे में देख लीजिए। 2006 में भारत सरकार द्वारा E-Governance योजना की शुरुआत कंप्यूटर के माउस के क्लिक पर सभी सरकारी योजनाएँ आम आदमी को सुलभ बनाने के प्रयास के रूप में की गई थी। E-Governance योजना के के तहत ई परिवहन सेवाओं में हवाई, रेल और सड़क परिवहन आदि से संबंधित सेवाएँ ऑनलाइन शुरू कर सफलतापूर्वक संचालित की जा रही हैं। देखिए, ई परिवहन सेवा में अगर बात करें तो हमें ऑनलाइन रेलवे का टिकट बुक करना हो या उसकी स्थिति को जानना, यानी कि पीएनआर स्थिति की जाँच करना है कि ट्रेन का स्टेटस को चेक करने के लिए। दो स्टेशनों के बीच रेल सेवाएँ, यानी कि अगर हमें जाना एक स्टेशन से एक जगह से दूसरी जगह जाना है तो वहाँ पे हम देख सकते हैं कि कौन-कौन सी ऑनलाइन हम चेक कर सकते हैं कि कौन-कौन से रेलवे रेलवे या ट्रेन इनके बीच में है। और हम rail rail, railway reservation system को चेक कर सकते हैं या उसके कितना भाड़ा हमें देना पड़ेगा इन इन स्टेशनों के बीच में, इसको हम चेक कर सकते हैं। तो ये आपका ई परिवहन सेवाएँ के अंतर्गत आता है। आगे हम बात करेंगे ई बाज़ार सूचना। ई बाज़ार सूचना के अंतर्गत क्या होता है, क्या-क्या चीज़ें आती हैं, इनके बारे में देखते हैं। फसलों से संबंधित संबंधित विभिन्न उत्पादों के बाजार भाव से जुड़ी सूचनाओं की उपयोगिता धीरे-धीरे किसानों के लिए बहुत महत्वपूर्ण होती जा रही है। हालाँकि किसान ये सभी जानकारी स्थानीय बाजार या मंडी निकायों से प्राप्त कर सकते हैं, पर सूचना प्रौद्योगिकी के तेज़ी से होते प्रसार और उसकी सरल उपयोग से केंद्रीकृत और स्थानीयकृत सूचनाएँ अब घर बैठे ही प्राप्त हो रही हैं। इसी क्रम में किसानों को सक्षम करने के अंतर्गत ग्रामीण बाजार को उत्पादों को ऑनलाइन माध्यम से बेचने की विशेषताओं से स्थापित किया जा रहा है। और ये जानकारी न केवल किसानों बल्कि मुख्यतः दैनिक कृषि से जुड़े सभी कार्यों को के लिए महत्वपूर्ण है। यानी कि जितने भी आजकल स्थानीय किसान हैं या उनको फसल के दाम से रिलेटेड या अगर उनको जानकारी हो लेनी होगी तो उनको अपने स्थानीय मंडी या स्थानीय बाज़ार में उनको विजिट करना पड़ेगा। लेकिन E-Governance के तहत हम ऑनलाइन ऐसी सुविधा मतलब E-Governance प्रोवाइड हो, हो रही है कि आप घर बैठे अपने फसल के दाम और अपने दैनिक दैनिक कृषि से जुड़े जितने भी चीज़ें हैं उनके बारे में हम जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, जिसमें वही चीज़ें हैं। आपको दैनिक बाज़ार भाव के में अगर बात करें, कृषि उत्पादों में इसे खाद्यान्न, फसलें, फल व सब्जियाँ का दैनिक बाज़ार भाव कितना है, ठीक है, जिसमें ये अलग-अलग भाषाओं में उपलब्ध है। बाज़ार भाव पर आप निम्न वेबसाइट से, मतलब अलग-अलग वेबसाइट होती हैं, इससे आप प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद अगला है ई नागरिक सेवाएँ, ई सिटीजनशिप सेवाएँ। इसमें क्या है, ई नागरिक सेवाओं में राष्ट्रीय E-Governance योजना के तहत ऑनलाइन नागरिक सेवाएँ की उपलब्धता ई राशन, ई शासन का एक महत्वपूर्ण भाग है। इस योजना के तहत नागरिकों को इन सेवाओं के लिए सरकारी कार्यालयों में जाने की ज़रूरत नहीं होती है। वे इन योजनाओं और इनसे मिलने वाला लाभ कार्यालयों में या अपने घर में आराम से बैठे ले सकते हैं। इसमें क्या चीज़ें हैं, देखिए, आधार कार्ड से रिलेटेड अगर आपको चीज़ें बनवाना है, मनरेगा के अंतर्गत आवेदन करना है, ऑनलाइन पासपोर्ट के लिए आवेदन करना है, ऑनलाइन पैन के लिए आवेदन करना है, ऑनलाइन आयकर रिटर्न की फाइलिंग करना है, यानी कि income tax income tax return file आपको करना है, या अपना नाम मतदाता सूची से ऐड करना है या खोजना है, तो ये सारी सुविधाएँ आपकी ई सिटीजनशिप में आती हैं। ठीक है। अगर बात करें ई डाक और संचार सेवाएँ, डाक और दूरसंचार विभाग के संचार और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के अंतर्गत आते हैं। भारत का डाक विभाग दुनिया के सबसे पुराने मेल सेवाओं में से एक है और काफ़ी विस्तृत भी है। समय के साथ आगे बढ़ते हुए इसमें अनेक नई तकनीकों को अपनाया गया है और लोगों को त्वरित और सुलभ सेवा देने के लिए संचार प्रौद्योगिकी को बेहतर उपयोग किया जा रहा है। इसमें अगर हम बात करें तो आपका फास्ट कह सकते हैं, फास्ट ई पोस्ट सेवा, फास्ट मनी ऑर्डर सेवा, स्पीड या स्पीड पोस्ट की जो आप स्टेटस चेक कर सकते हैं, डाक खर्च का ऑनलाइन गणना, तो ये सारी चीज़ें आप इसके अंतर्गत आती हैं। अगर हम बात करें ई ग्रामीण विकास से संबंधित जानकारी, ई ग्रामीण विकास से संबंधित जानकारी भारत के करीब सत्तर फीसदी लोग ग्रामीण क्षेत्रों में रहते हैं। ग्रामीण विकास मंत्रालय ग्रामीण क्षेत्रों में के समग्र विकास की रणनीति में एक निर्णायक भूमिका निभाता है। इस संबंध में सूचना और संचार प्रौद्योगिकी की मदद से सरकार द्वारा कई ऑनलाइन सेवाएँ प्रदान की जा रही हैं, जिसमें आपका क्या है, इसमें के वाई सी, सरकारी योजनाएँ जानने के लिए अपनी ग्राम पंचायत में क्या काम हुआ क्या नहीं हुआ है, ग्रामीण अधिवास योजना, ग्रामीण वर्ष वर्षा जल संरक्षण हेतु लागत गणना, ये सारी चीज़ें आप इसमें जान सकते हैं। ठीक है, इसमें पीएम योजना के तहत आजकल बहुत सारी योजनाएँ चल रही हैं, इसके बारे में आप स्टेटस देख सकते हैं। ठीक है, ई शैक्षिक सेवा, ई शैक्षिक सेवा के अंतर्गत क्या होता है, ऑनलाइन लर्निंग, ई लर्निंग के के कई पहलुओं में से एक है, जिससे पता चलता है कि शिक्षा के क्षेत्र में इलेक्ट्रॉनिक तथा सूचना और संचार प्रौद्योगिकी का उपयोग कितना लाभकारी है। यह इंटरनेट के माध्यम से शैक्षिक जानकारी देने का एक बहुत ही बेहतर बेहतरीन तरीका है। यह लचीला और स्वयं आत्मसात करने और दूरस्थ शिक्षा के लिए अनुकूल है। शिक्षा के क्षेत्र में आई आई सी टी के उपयोग उन लाखों शिक्षार्थियों के लिए है जो दूर दूर के स्थानों से अपनी शिक्षा को आगे बढ़ाना चाहते हैं। उनके लिए शिक्षा को जारी रखने के लिए बहुत सारी स्कीम है। इसमें अगर हम बात करें, आप घर बैठे बैठे परीक्षा के परिणाम देख सकते हैं। अध्ययन आपका आजकल आपका कोई भी एग्ज़ाम होता है या कह सकते हैं कोई आप कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम देते हैं तो उसका सेंटर कहाँ पे उसको देख सकते हैं, आप रोज़गार से रिलेटेड कुछ आप देख सकते हैं, तमाम तरह के इसमें साइट्स हैं, छात्रवृत्ति के लिए आवेदन कर सकते हैं, आप हाई एजुकेशन के लिए लोन प्राप्त कर सकते हैं, बहुत सारी योजनाएँ इसमें हैं, ठीक है। जिसमें ई शिकायत निवारण है, इसमें अलग अलग पोर्टल बनाए गए हैं। जब भी जनता सरकार से आप सब सरकार, जनता सरकार आपस में संपर्क बनाते हैं या बातचीत करने का प्रयास करते हैं तो नागरिक नागरिक इसका अनुमान इस प्रकार भी लगा सकते हैं कि यह सही है या सिर्फ अपेक्षा। कई बार समाज के सही दिशा में ना होने की शिकायत के लिए वैध आधार बनाती है। इस संपर्क को नया रूप देने, देते हुए और इसमें तकनीक का उपयोग करते हुए सरकार ने शिकायत निवारण और जनता की शिकायतों को दर्ज करने के लिए एक पोर्टल की स्थापना की है। यहाँ हम आपको अलग-अलग चीज़ें बता रहे हैं, ठीक है, जिसमें ऑनलाइन शिकायत दर्ज कराएँ, अधिकारियों की ऑनलाइन शिकायत, आरटीआई कानून के तहत शिकायत, महिला आयोग से शिकायत, बैंक संबंधी शिकायत, उपभोक्ता शिकायत निवारण, मानवाधिकार आयोग से शिकायत, शिकायत दर्ज कराने की सुविधा, ये सारी सुविधाएँ आपको मिलती हैं, ठीक है। इसमें आपका अगला है ई पर्यटक या वीजा सुविधा। पर्यटन मंत्रालय वीजा व्यवस्था को सरल बनाने के लिए समय समय पर गृह मंत्रालय और विदेश मंत्रालय के साथ मिलकर कार्य कर रहा है। मंत्रालय ने इलेक्ट्रॉनिक यात्रा प्राधिकरण, जिसे ई पर्यटक वीजा वीजा का नाम दिया गया है, से सक्षम आगमन पर पर्यटक वीजा के कार्यान्वयन के संबंध में पहल कर समर्थन किया है और इस कार्यक्रम के लागू करने के लिए गृह मंत्रालय, विदेश मंत्रालय और नागरिक उड्डयन मंत्रालय को सभी सभी प्रकार की सेवा देने के लिए प्रतिबद्ध है। इसमें ई पर्यटक वीजा सुविधा में क्या क्या सुविधाएँ उपलब्ध होती हैं। अब <clears throat> ये चीज़ें आपका पीछे मैंने डिस्कस किया है, ठीक है, ई पर्यटक में आपका वीजा से रिलेटेड, ठीक है। अब हम बात करेंगे कि E-Governance के अंतर्गत आने वाले कौन-कौन से कार्य होते हैं। पीछे भी मैंने डिटेल में डिस्कस किया है, इसमें हमने शॉर्ट में बता रहे हैं। आप ऑनलाइन बैंकिंग के जरिए सभी बैंकिंग सेवाओं का लाभ उठा सकते हैं, ये भी E-Governance के अंतर्गत आता है। जीएसटी से संबंधित सभी कार्य को ऑनलाइन कर सकते हैं, जीएसटी फाइलिंग, ठीक है, बिजली, पानी, टेलीफोन, मोबाइल, डीटीएच इत्यादि के बिल ऑनलाइन भरे जा सकते हैं, ये सब E-Governance के अंतर्गत आता है। PAN card, Aadhaar card, ration card, passport, जात प्रमाण पत्र का सत्यापन या उसको ऑनलाइन करना, आयकर रिटर्न फाइलिंग के सभी कार्य ऑनलाइन किए सकते हैं, ट्रेन, बस और हवाई जहाज़ के टिकट ऑनलाइन बुक किए सकते हैं। तो कुल मिला के आपका जो E-Governance का मुख्य पर्पज है कि जन जितनी भी सरकारी सेवाएँ हैं उनको जनता तक ऑनलाइन उपलब्ध कराना, या कह सकते हैं आप किसी डिजिटल डिवाइस और इंटरनेट के इन्वॉल्वमेंट से आप कोई भी सरकारी सुविधाओं का लाभ उठा सकते हैं। इसके लिए आपको इंटरनेट या तकनीकी शिक्षा का ज्ञान होना चाहिए, ठीक है।
अब हम बात करेंगे E-Governance को कितने टाइप्स में बांटा गया है या कितने टाइप्स का E-Governance होता है। E-Governance की श्रेणियाँ भारत एवं विश्व के कई देशों में E-Governance कई रूप से प्र-, प्रस्तावित है। इसमें आपका पहला है, पांच श्रेणियों में बांटा गया। पहला है जी टू जी यानी गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट, ठीक है, यानी कि सरकार से सरकार तक। इसमें क्या होता है, जो गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट होता है, इसमें गवर्नमेंट, गवर्नमेंट की एक, एक, एक मंत्रालय कह सकते हैं या एक कंपनी, गवर्नमेंट की एक मंत्रालय दूसरे मंत्रालय से कम्युनिकेशन करता है, ठीक। इसमें क्या होता है, जब सरकार के किसी एक विभाग का दूसरे किसी दूस, किसी दूसरे विभाग से E-Governance के माध्यम से संपर्क होता है तो यह श्रेणी गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट कहलाती है। जैसे खाद्य एवं नागरिक आपूर्ति मंत्रालय खाद्यान्नों संबंधित आवश्यक आवश्यकताओं की सूचना कृषि मंत्रालय को भेजे या वित्त मंत्रालय या अन्य मंत्रालयों को वित्तीय वित्तीय सूचना उपलब्ध कराए इत्यादि। ये आपका G to G to G में आता है। आपका दूसरा है जी टू सी यानी कि गवर्नमेंट टू कंज्यूमर कह सकते हैं, ठीक है। सरकार एवं नागरिकों के बीच पारस्परिक व्यवहार गवर्नमेंट टू सिटीजन श्रेणी में आता है। जैसे आयकर विवरणी जमा यानी कि आयकर टैक्स को, इनकम टैक्स को जमा करना, विद्युत विद, अपने बिजली को जमा करना, यानी कि जो कह सकते हैं कि जो गवर्नमेंट की किसी एक संस्था से सीधे कस्टमर या कंज्यूमर तक कम्युनिकेशन होता है, ठीक है। ये आपका आता है जी टू सी। उसके बाद दूसरा है जी टू बी यानी कि क्या है, government to business. Government to business श्रेणी के अंतर्गत सर, सरकार व्यापार जगत से संपर्क कर लेन देन करती है, जैसे ऑनलाइन ट्रेडिंग तथा सीमा एवं उत्पाद शुल्क संबंधी प्रकरण इत्यादि। ये आपका आता है जी टू बी में। उसके बाद अगला जो आपका है जी टू ई, जिसमें गवर्नमेंट टू एम्प्लॉय का, का कम्युनिकेशन होता है। इसमें सरकार अपने कर्मचारियों से कम्युनिकेशन करती है। उसके बाद अगला है आपका नागरिक से नागरिक तक यानी कि सिटीजन टू सिटीजन श्रेणी में नागरिकों का पारस्परिक संपर्क होता है। ये आपका E-Governance के बारे में हमने पूरा डिटेल दिया है। इसको पूरा आप एक बार फिर से वीडियो को पूरा कंप्लीट वीडियो देखिएगा। अगर आपको कहीं से डाउट्स होगा तो आप ग्रुप में मैसेज कर सकते हैं, पर्सनल कॉल कर सकते हैं, ठीक है। और मैं इस वीडियो के साथ आपको इस, इसका पीडीएफ नोट्स भी आपको प्रोवाइड कर दूंगा ताकि आप वीडियो को नोट्स को आसानी से बना सकें, ठीक है। Thank you for watching.